हाई वीडियो मैं बात करने वाले question के बारे में इसका नाम है array subset of another array इसका क्या मतलब है हमें दो array is given है हमें बताना है कि क्या a2 जो array है वो a1 का subset है या नहीं है subset का क्या मतलब होता है कि जो a2 में elements है वो सारे तुम्हारे a1 में होने चाहिए हमें that is the only condition तो क्या करते हैं एक बारी थोड़ा सोचते हैं हमने क्या पड़ा रिसेंटी माप्स पड़ा है तो यूज होगा यहां पर खुल शुरू करते हैं हमें array दे रखे हैं या दो एक हमें दे रखा a1 और एक हमें दे रखा a2 हमें दे रखा 11,1,2,5,6,10,15 और हमें एक दे रखा 1,2,5,6 हमें दो arrays दे रखे हैं हमें बलाए क्यार यह find दिदर के बता दो कि जो a2 में जितने भी elements है वो क्या a1 में है कि नहीं है हम इसकी एक अप्रोच क्या आगर सकते हैं सबसे basic approach क्या आगर सकते हैं हम बोलें गयार हम सारे a2 के elements मादब सारे a1 के elements पर जाएंगे और सबको check करेंगे a2 में तो में क्या करना पड़ेगा दो loops लगाने पड़ेंगे पहले loop में हम सारे elements में जा रहे हैं और दूसरे loop में मादब हमने क्या बहला for i is equal to 0 से i is less than a2 का size और i plus plus यह करा हम ने हम गए for i j is equals to 0 से j is less than a1 का size और j plus plus और यहाँ पर हमने check करा if a2 का i है वो equal है हमारे a2 के j और फिर हम count करते रहेंगे जैसे जैसे इक्वल होंगे यह करके हमारी time complexity होगी वो n square है क्योंकि हम n into m आएगे मतलब n into m हमारी time complexity आ रहे होगी क्योंकि हम दोनों areas को traverse कर रहे हैं maximum expected time complexity है हमारी order of in और extra space हम ले सकते है order of in लब हम एक और कुछ बना सकते हैं एक और कोई data structure का use कर सकते है help ले सकते हैं but हमें इस question को solve करना है order of in वाली time complexity में अभी हमने recently पढ़ा hash maps के बारे में यूज करूँगा देयर अनॉडरी मैं अनॉडरी माप्स हमने अनॉडरी माप में अमने थे तरीके माप पड़े अनॉडरी और ओर और तो मैं आप प्रार में आ दें यहां मैं युद्लिज भी गड़ना होता है तो login का time लेगा अधा करना है या पर हरबार element को find करना है हमें हर बार element को find करना है तो हमें order of log n का time लगेगा find करना है और हर को करना हो तो n log n हमारी time complexity हो जाएगा n log n is greater than तुम्हारा क्याते है n तो हम ये चीज यूज नहीं कर सकते हैं हम maps को यहाँ यूज नहीं कर सकते हैं बट मैंने एक चीज और बताईती कि अगर हमें बस frequency store करनी है हमें order से फरक नहीं पड़ता order से फरक नहीं पड़ता तो हम frequency store करने के लिए unordered maps को use कर लेते हैं हमें क्या करना है? कुछ नहीं करना है हमें अपना एक unordered map बनाना है unordered map में या तो यह store कर सकते हैं कि it is available or not हम क्या करेंगे? इंडेक्स store कर लेंगे हम क्या करेंगे? एक map बना लेंगे हम उसमें इंडेक्स store कर लेंगे 11 कहां पड़ा है? 0 पे पड़ा है 1 कहां पड़ा है? 1 पे पड़ा है 2 कहां पड़ा है? 2 पे पड़ा है 2 पे पड़ा है ऐसे ही तुमारा नेक्स पर देंगे टू भी पढ़ा हुआ है नेक्स पर देंगे तू भी पढ़ा हुआ है बढ़िए तो हमारा सारे आजेंगे और हम क्या करेंगे रिटर्न करदेंगे अपना है कि हां यहां बाई यह सबसेट है बाइ चांस हो पे 8 होता एक और लास्ट में आता है मैं बोलते है 8 का है यहां पे तो क्या गरता 8 में न हमें आपे end हमें last supervisor लाके देता है end का end का iterator लाने का मतलब है कि नहीं है तो हम हापे ऐसा एगर कोई हमें में element मिलता है हम सिधा return कर देंगे नहीं है हमारा काम खता हुँए है इस पाले में अनॉॉड मैप तुम सीख भी जाओगे कैसे इंप्लेमेंट कैसे यूज करते हैं क्या चीज़े होती है तो हम भोलेंगा अनॉडर्ड माप सेम तरीके से इंप्लेमेंट करना है में इंट आफ इंट आफ बूल भी ले सकते हैं इंट बूल में सोर कर सकते हैं कि क्या वो एलिमेंट में अब टू फॉस तो हम बस टू टू डालना होगा तो कुछ भी तुम अपने हिसाब से लेख सकते हैं मने माप एक बना लिया हमने बोला अब चलो सारे इलमेंट को स्टोर कर देते हैं कैसे स्टोर करेंगे माप ओफ ए वन ओफ आए इस इकोस तो पाई अमने लास्ट वारी वीडियों में समझा था कि यह तुमारी की है और यह तुमारी वाल्यू है इस वाल्यू को कुछ भी डाल सकते हैं तना फरक नहीं पड़ेगा इस वाल्यू के लिए हर क्वेश्टिन के लाग फिरम कर रहा हूंगे अब हमें क्या करना है फिर से जाना है तक जाएंगे, i++ करेंगे, हम चेक करेंगे, if mp.find, inbuilt function है find, जो हमें find करके दे देता है, और iterator लाके दे देता है, कि available है की नहीं है, मतलब हम चेक करेंगे, available है की नहीं है, वो कैसे, बताता हूँ भी, हम यहां पर करेंगे, a2 of i को बोलेंगे, find करके लाओ, अगर यह जो value है is not equal to mp.end, is double equals to mp.end, that means value is not available, mp.end हमने बोला, और यहां पर available नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सीधा return करनेंगे, no, कि this is not a subset of the above one, और अगर है, सारे values मिल जाते हैं, तो हम यहां पर यहां पर यह से return करते हैं, काम खतम है, यहां पर यह कुछ चेक करेंगे, मैंने समझाया, कि अगर end हमें मिलता है, find से, that means कि वो values वाले map में available ही नहीं है, तो हमें आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है, तो बस simple काम कतम होगा हमारा, बहुत easy है, यहां पर तुम देखो, order of n, order of m, अब n is greater than m, तो इसकी time complexity order of n होगी, और अपना काम कतम होगा, एक और compile करेंगे देख करेंगे, तो इतना ही दैस वाली वीडियो में, easy question है, एसे थोड़ा थोड़ा लेवल बढ़ाते रहेंगे, थोड़ा और questions करेंगे, thank you so much for watching this video, I hope तुमें वीडियो पसंद आई होगी, मिलते हैं नेक्स वाली वीडियो में, तब तर के लिए, bye